हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful blouse की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये ब्लाउज़ बनाने में बहुत ज़्यादा इजी है, इसे बिगिनर भी बड़े आराम से बना सकते हैं। मैं आपके साथ जो पैटर्न अब शेयर कर रही हूँ बहुत ज़्यादा आसान वाले डिज़ाइन है और इसमें मैं बताती भी हूँ वीडियो में कि आपको बनाना कैसे है। आप एक बार ध्यान से सुना कीजिए तो आपको समझ आ जाएगा। आपने पहले नीचे बॉर्डर स्टार्ट करना है तो सीधे तो उल्टे फंदे का बॉर्डर है। हमने इस ब्लाउज़ में हंड्रेड फंदे डाले हैं, लेकिन आपने अपने साइज़ के अकॉर्डिंग ही फंदे डालने होते हैं, ठीक है। फिर बॉर्डर बनाने के बाद ऊपर जो डिज़ाइन दिया गया है उस डिज़ाइन के लिए आप मन चाहे फंदे, जो भी आपके साइज़ में फंदे हैं वो आप इसमें ले सकते हो। इस डिज़ाइन में भी टू टू के मल्टीपल से फंदे चल जाते हैं। दस सिलाइयों तो सीधी उल्टे की, दस सिलाइयों का ही ये डिज़ाइन है। तो चलिए पहले डिज़ाइन की वीडियो शेयर करती हूँ आपके साथ।
सिलाई में यहाँ पर फंदे ले लिए हैं मैंने, ट्वेंटी फंदे, बीस फंदे डाले हैं यहाँ पर सिलाई में। बीस फंदे डालने के बाद जो आपने बॉर्डर बनाना है वो एक दो फंदों को सीधा कर लेना है, दो फंदों को उल्टा। ऐसे ही हमने बॉर्डर को चलाना है। देखिए कैसे करना है। दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे। सारी रो हमने सेम टू सेम ऐसे ही बनाते जाना है। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, इस तरह से दो फंदे उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ऐसे ही करते हुए सारे फंदों को बना लेंगे। अब उल्टी तरफ से भी हमने सेम ऐसे ही बनाना होता है, जैसे ये दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे जैसे दिखाई दे रहे हैं ना फंदे, वैसे ही हमने इन्हें बनाना होता है। तो यही बॉर्डर होता है, दो फंदे सीधे, दो उल्टे का। अब दो उल्टे, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ऐसे ही करते हुए आपने जितना भी बॉर्डर की चौड़ाई रखनी है आपने इसी हिसाब से रख लेनी है। दो सीधे, धागा अपनी तरफ, दो उल्टे। देखिए इस तरह से। और ये सीधी तरफ से हमारा इस तरह से बॉर्डर बनकर आएगा। दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे का। अब हमने क्या करना है, पहले आपने बॉर्डर बना लेना है। बॉर्डर बनाने के बाद अब यहाँ से हमने अपना डिजाइन डालना शुरू करना है। तो फर्स्ट फंदे को उतार कर धागा अपनी तरफ कर लेंगे। ये एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार देंगे। अब ये फंदा हमारा उल्टा, अब इसे उतार देंगे, इसे उल्टा बनाएँगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बनाएँगे। ऐसे ही करते हुए ये पूरी रो हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा हमने बनाना है, एक उतार लेना है, एक बना लेना है, एक उतार लेना है। सेम टू सेम ऐसे ही लास्ट का फंदा ये उल्टा बन जाएगा। अब उल्टी तरफ से हमने इन सारे फंदों को उल्टा उल्टा ही बना लेना है इस तरह से। उल्टी तरफ से पूरी रो हमारी इस तरह से बनेगी। ठीक है। अब सीधी तरफ से देखिए, पहले फंदे को हम उतारेंगे, फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे। अब पहले हमने क्या किया था, इस फंदे को उल्टा बनाया था, ये उतारा था, लेकिन अब क्या करना है, इस फंदे को हम उतार लेंगे, इस उतारे हुए फंदे को उल्टा बनाएँगे इस तरह से। अब इस फंदे को उतारेंगे, इसे उल्टा बना लेंगे, इसे उतार देंगे, इसे उल्टा बनाएँगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बनाएँगे। ऐसे ही करते हुए हमने ये पूरी रो बनानी है इस तरह से। इसे उतारा, इसे उल्टा बनाया, इसे उतार दिया, इसे उल्टा बनाएँगे, इसे उतारेंगे, इसे उल्टा बनाएँगे। जो फंदे को हमने बुना हुआ है उसे हमने ऐसे उतार देना है, इसे बनाना है, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। अब उल्टी तरफ से क्या करना है, हमने पूरी रो उल्टी बना लेनी है।
अब जैसे हमने डिज़ाइन की है, चार रो डाली है ना, वैसे ही आपने इसे आगे रिपीट करते जाना है। तो फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। जैसे हमने पहली बार डाला था ना, एक फंदा ये उल्टा, इसे उतार लिया, इसे उल्टा बनाया, इसे उतारा, इसे उल्टा, इसे उतारेंगे। ऐसे ही करते हुए ये रो हम बना लेंगे। देखिए ये फंदा हमने बनाया था ना, इसे उतार लिया। अब इस फंदे को उतारे हुए को बना लेना है। हर बार हमने बस आपका पहला फंदे का आपने ध्यान रखना है, वो सही आएगा तो आगे तो सही चलता ही जाएगा। पहले फंदे को आपने ध्यान से बनाना है यहाँ पर। जैसे ये पहला फंदा पहली जो हमने रो डाली थी उसमें बुना था, फिर दूसरी रो में हमने इसे उतार दिया था, इस फंदे को, नेक्स्ट फंदे को बुना था। अब इसमें मैंने क्या किया है, पहले फंदे को बुना है, सेकंड फंदे को उतार दिया है। तो इस तरह से ये हमारा डिजाइन डलता जाता है। फिर उल्टी तरफ से अब रो उल्टी आएगी। फिर नेक्स्ट सीधी रो में आपने क्या करना है, जैसे ये पहला फंदा हमारा उतरेगा, अगला फंदा बुनेगा, उतरेगा, बुनेगा, इस तरह से।
उल्टी रो पूरी हमने उल्टी बना लेनी है। ये सिर्फ़ चार सिलाइयों का ही डिज़ाइन है। चार चार सिलाइयों का ये डिज़ाइन आपने जितनी बार रिपीट करना चाहते हो कर सकते हो। जैसे इस ब्लाउज में इस डिज़ाइन को हम उन्होंने रिपीट किया हुआ है पाँच बार, ठीक है। उन्होंने पाँच बार इस डिज़ाइन को रिपीट किया तो एक रो उल्टी तरफ़ से भी डलती है, पाँच सिलाइयाँ सीधी तरफ़ से। ये टोटल हमारी दस सिलाइयाँ होगी। ये दस सिलाइयाँ हमारी बनने के बाद डिज़ाइन वाली सेम टू सेम ऐसे ही, जैसे ये हमारी छः सिलाइयाँ हो गई है ना। ये एक बार हो गया, ये दो बार, ये तीन बार और तीन सिलाइयाँ उल्टी तरफ़ से, तो टोटल ये छः सिलाइयाँ हो गई हमारी। ये ऐसे ही आपने दस सिलाइयाँ बना ली। दस सिलाइयाँ बनाने के बाद फिर सीधी उल्टी सीधी उल्टी दस रो बना ली, फिर यही डिज़ाइन डाल लिया। ऐसे ही करते हुए कंटिन्यू उन्होंने डालते गए जब तक आपके ब्लाउज की लेंथ ना बन जाए।
तो ऐसे ही बहुत इजी डिज़ाइन को आप बनाते जाइएगा तो ये डिज़ाइन अच्छे से आपसे सेट हो जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा सच में बहुत ज़्यादा आसान डिज़ाइन है। तो इसे बनाइए, बनाने के बाद इसे आप लेडीज़ के कार्डिगन, जैकेट में, कुर्ती में, बेबी सेट में, कैप में, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत आसान और बहुत सुंदर डिज़ाइन है, ठीक है। मैंने पहले भी इस डिज़ाइन को बॉर्डर और बटन पट्टी में यूज़ किया हुआ है। क्रीम कलर का ही वो मैंने कार्डिगन डाला था, उसमें बॉर्डर और बटन पट्टी में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जो भी नीटिंग करते हैं ना, उनके साथ प्लीज़ मेरी वीडियो ज़रूर शेयर किया कीजिए, ताकि वो भी नए नए डिज़ाइन देख सके। और मैं वीडियो डालती हूँ तो मेरे को भी थोड़ा होता है तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं फिर मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have.